आप जब तक मौर्यूद रही मनुझन होता रहा है मैं हमेशा से मतला परिशानि ऐसी नहीं कि दिमागी परिशानि हो ठोड़े से लोगों बटाने में के अपने आपको क्या चल रहा है का चीज हो रहे हैं घर के अंदर को कईसे करना है तो थोड़ा थया है वाखous कि amazing big boss तो विसे भी मैंने हमेशा बोला है मेरा maaikah है अच्छा ये माईके ने फिर वपीस एक नई जिंदिना लिए, विए अग्री दिस्क चीजे फिर पट्टी पर आ रहेंगे? बिल्कुल, बिल्कुल, देखो, कहते हैं न वही शिददस से आप सोचो कि आपको वह मुकाम मिलना चाहिए, तो बिग बॉस मैं जाकर मैं हमेशा से उस घर की बहुत इज़त करती हूँ हमारे इंडियमौल वाइक को मुसलमान साब जिनके साथ मेरे थोड़ा ऐसे से मामला चलते हैं हसी मुझाख वाले तो डेफिनिटली डेफिनिटली कि इस बर क्या नया सीखा या क्या लोगों को बनाया रे नही Canadे किसी को बयबगूप नि बनाया मैं जैसी हूँ वैसी ही हूँ और मुझे थोड़ा सी महा पर जाकर लोगों के अंदर एकदम से चिंगारी लाना थी trained पाक लाना था बिकोज बहुत आराम से थे सब आराम से अपनी जिन्दीगी गुजार रहे थे घर के अंदर टास्क के टाइम थोड़ा से अपना ऐसा दिखाते थे एनरजी के टास्क आगे अब हम दिखाएंगे हम कौन है लेकिन जो रोज के जो वीकडेस चलते थे उसके लेकिन मैं जो करती थी वो इससे ठोक के करती थी हां किया है हां किया हां किया है राइट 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 किया है कितनी दोस्तियां खराब हुएं कितनी दोस्तियां बनी खराब तो नहीं मेरी दोस्ती बहुत अच्छी हुई अली से बहुत अच्छी हुई अली तो एह एक नीड्रल रिलेशें रहा है दोनों एक दूसरे के साथ थे फिर लास्ट में रूबीन दिन ए लेक्या अमेशा से आप बिग बस में लाथ है डुसरी बार चांग जाने के लिए तो यह थी यह थी नहीं डें कि क्या होता था मुझे टाइमिंग पता थी कि कब कैसे करवाना है चीज़ें विकुज हम उस शो के अंदर गए और उस शो के अंदर हमें भेजा इसलिए गया कि हमारी जिम्मेदारी के शो को उपर करना है ना कि महाँ पर अराम और अपनी जिन्दा कामरा के लिए महाँ पर र विक्षका और अर्शे के कहने से रियक्ट करते हैं मेरे हाथ में रिमोट तर तंग करके मैं बजाती थी और पूरे घर को हितर हो और हुतर ह FR Kṛṣṇa मिए सिर्प लडाइ कर्वाईए बहुत सी चीजसें करवाईए हैं मैंने घर के अंदर बहुत मस्थी मजाग बहुत चीज़ें ह कि यह पहले से तहीं कि क्योंकि जीतने वादी रेस में शामिल नहीं थी आपका काम तर शो को एहनांस करना यह स्कृप्ट दी गई थी यह अर्शी की जो आता है नेच्वर्ट प्लो के साथ वह आता गया आपके गई ने इसकृप्ट नहीं दी गई थी हम जब उस शो के अंद कुछ ऐसी हलचल मचानी है कि लोगों को मज़ा है सल्मान मुतमेन हुए आपके परफॉर्मेंसे बहुत तीकी नोधों भी रही है आपकी साइलेंट सटल कई वायर आप रोही ही है आपकी और सल्मान की बड़ी मुद्दा रहा डिसकुशन का मुद्दा रहा हां वो शुरू कि बहुत लोग थे आपकी से अपने आपको ज्यादा जिम्मेदार मनती है यहां तक पहुचाने के लिए या इससे टीम वर्क टीम में और कौन इंपॉर्टेंट सभी थे सबने अपने साब से अच्छा कहला कैश को बहुत दिल था खेलने का लेकिन वो दो हफते रही फिर आपके बाद और बहुत सारे लोग थे राखी टीराओर मेरी नोग जोग बुत लोगों को पसंद आई है हम दोनों का जो ऐसा अ एसा लगता है कि दोनों पता नहीं कितने जनम की पुरानी वो और लड़ रही हैं मार रही हैं एक दूसरे को तो अच्छा था उसके साथ नाहूर को लेके बहुत आजी बढ़ ब़ड्री बज ही बाहर आपको पता होगा उस बारे मी करें अच्छी बात है न बहुर आएगा तो खुश हो जाएगा और शाय ए शेयर हो शायियां पर नस्राट कर देगा खुश हो जाएगा। क्या आपको लगता आपको और एंट तक रहना चाहिए तो हाँ मुझे फिनाले तक रखना था मैंने कली बोला लोग क्यों किया मेरे जाथ ऐसा तो लोग लोग शान थे विल्कुल चुप चाप में क्योंकि मुझे लग रहूंगी क्योंकि नौन बहुत सारे से लोगी जो नही किया कि आपने मुझे हां पर भेजा और सेकेंड चीज कि उपर वाला इस घर को खुब नावाज है ताके हम अगले सीजन में फिर से आए और जादा पैसा थे हमें अच्छी कौन डिजर्विंग नहीं था उसके बाहुजू भी हुआ था बहुत सारे लोग हैं डिजर्विं कि बात करूं तो ठीक था को कि वाट अपनिंगा और क्या कुछ हो रहा है और जंदगी कितनी बद्ली इस दौरे के बाद अभी तो देखा ही नहीं कुछ मैं गोवा हॉलिडे के लिए गई फिर लोनावला गई रागुल माजन हम लोग साथ में रहे अब देखते किस के अब क्या कुछ परफॉमेंस तो शयद हुई नहीं कि अगर परफॉमेंस रती तो हमको कॉरंटीन करना पड़ता तो ठीक है कल देखेंगे सल्मान साब तो मिलेंगे ना और के जिस तरह से पिछले सीजन में आपकी नाइटी चर्चे में थी और इस वार आपकी उर्दू चर तो इसको लेकर क्या कुछ बोलना चाहेंगे किती खुशी होती है क्यो नाइटी अच्छी नहीं लगी ज़ाएंगे क्या बोलना चाहेंगे कहां उर्दू के साथ मेरा शेरू भी तो कितना चर्चे में रहा है शेरू कृष्न गोनी डेफिनेटली अभी उसके लिए शॉपि फ्रईय लोगों ने बहुत उसको अवल दर्जे पर रखा और लोगों ने बहुत तعरीफं के पूल बांदे हैं तो मैं हमेशा लोगों से बोलती थी घर के अंधर भी कि आप狂गों बहुत मोगालता है कि आप लोग अच्छे से बोलते हैं शगूफे में पल रहे हैं आप लेकिन ऐसा नहीं है मेरा तलफुस सबस्यादा अच्छा है जिस तरह से राकी के साथ आपकी बॉर्णिंग है 30 मीटी उसके बारे में क्या बोला चाहेंगे बाहर आकर दोनों का मिलन होगा या कि देमाने चाहें स्टेज पर देखा था जूट बोल रही थी सलमान साब से बोलत अब तो दोस्त बन गई है अंदर घर के अंदर अच्छा पैचान ले एक दूसरे को तो ओन ओफ चलता था उसके साथ भी वो थोड़ी सी उसको देखें मैं नेच्रल लेवल पे इंटेटेन करती हूं मैं content create नहीं कर सकती कि मुझे सोच कि content create करना है कि कल क्या करना है क्योंकि बिग बॉस एक reality शो है मैंने उसको हमेशा से बोला है तो उसके साथ इसी बात पर on off चलता था मेरा कि तू यह करेगी तो फिर मैं यह करूंगी तूने यह किया तो मैं यह करूंगी तो अभिनव को फसाओंगी उसका यही सीन चलता रहता तो वो मेरा मैं ऐसा नहीं कर सकती अबनाव के साथ जतना मेरा चला track वो नैश्रल था जब मुझे लगा कि मैं अपने दोस्तों के साथ जादा इंवाल हो गई हूँ अली के साथ हो राहूल के साथ हो तो फिर मैं उस track में चलेगी मुझे इतना ज़ादा वो नहीं रहता था कि अगर अभिनव के साथ मेरा track में तो शायद पब्लिक मुझे पसंद नहीं करेगी, ऐसे नहीं होता, वो रियालिटी शो है, नेच्रल है, आप जितना नेच्रल होगे, अवाम आपको पसंद करेगी. क्या आप में मानती हैं कि अशी आपको राकी ने बत फॉलो किया, मरब आपके पिछे पिछे रही बॉफ कर रही हैं, उसके बार मेरे लिए, वो थोड़ा सा मुझे, वो ओफ था मेरे लिए, क्योंकि कभी-कभी वो बहुत गुस्सा हो जाती थी और अजीब सी बाते करने लग तो उससे थोड़ा सा बुरा भी लगता था, लेकिन अब उनको कौन समझा है, वो थोड़ी देर के लिए सही हो जाती थी, फिर से वो पलटवार करना इस्तिमाल कर देती थी, तो मुझे वो थोड़ा उनका लगता था, शुरू जैसी मैं ब्रश करने के लिए उनके साथ जा रहुल वैठड़ा के से अरे यह तो बहुत चलाख है, यह तो बहुत शातिर है, यह सी चलनगर होती है, मैं तो उसका साथ नहीं दूँगी, मैं कहती थी, यार यह क्या सीन है, मुझे नहीं समझ में आता है, तो थोड़ा उनका चलता था, बाकी अच्छी है, हर इंसां के अ वे दोनों यह तीनों मैने पहले ही बोला है कि देखो सबका अपना अपना गेम बहुत अच्छा था तीनों का आफटर चैलेंजर जाने के बाद राहूल इंटेलिजेंसी से खेलता अलिगोनी खुशमिजाज इनसान है वो दोस्तों की जादा देख रहे करता है रूबीना दि बहुत अपने चीजें लोगों पर थोपने की कोशिश करती है लेकिन धीरे-धीरे अमनों की दोस्ती बनी आपने वो देखा हुआ चंद्रमुखी शूटर और गर्दू जो बनेता अलिगोनी और मैं तो वो उसी ने तयार करवाया था मुझा भी नफसे तो तब हमनों की ब अपने जब गई ती शो के अंदर तब तो मैं ने जाते से शायद कुछ कांट कर दिये थे बहुत मतलब जड़ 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 आप लोगों ने देखा हुआ प्रोमों तो बहुत कट हुए थे तो मुझे जब लोगों से मुलाकात हुई तो बहुत शान्त लोग थे अभीन तो है ही शान्त इंसान रूबीना भी अलग बिलकुल शान्ती में रहना फिर डिसीजन अपना जो है वो लोगों के सामने रखना और निकी तो वो तो बचकानी हरकते करती है वो तो बच्ची टाइप की है बाकी और लोग कौन-कौन थे अली आया अली अली और जैस्मिन जै अरे क्या बात करने है कुछ है इनी का बात करने के लिए क्योंकि मुद्दे नहीं बनते थे मुद्दे आप जब इतना बड़ा घर है बिग बॉस ने दिया है तेखो उसमें लडाईयं होना लाजमी है आप यह नहीं बोल सकते कि मैं दूत का धुला हूँ और लड़ाई नह अंदर जो जैसे मैंने बनाया अली राहूल के साथ बहुत ऐसा कट्टर मतलब रिष्टा था लड़ाई होती थी लेकिन रिष्टा था रिष्टे नहीं बने हां यह था कि बॉइफ्रेंड गल्फरेंड यह तो रोमेंटिक कपल्स के हर सीजन में चलता है लेकिन में चीज हो कमीदें रिष्टे मैं रिष्टे था किसे मैं रिष्टे है नहीं तौन बनाया ताना है